लगातार हो रही विद्युत कटौती के चलते लोगों का फूटा गुस्सा, सैकड़ों लोगों ने तहसील परिसर में दिया धरना, जेई को हटाने दिया ज्ञापन। लवकुश नगर में विगत एक माह से विद्युत की कटौती से हालाकान लोगों ने सोमवार को सैकड़ों की तादाद में तहसील परिसर पहुंचकर जेई के खिलाफ नारेबाजी करते हुए धरना प्रदर्शन किया और उन्हें गौरीहार से हटाए जाने की मांग की। आपको बता दें कि यहां पर एस डी ओ खजुराहो के नाम प्रभारी तहसीलदार नारायण कोरी को ज्ञापन भी सौंपा। ज्ञापन में बताया गया कि विद्युत वितरण केंद्र कार्यालय गौरीहार में जब भी कोई उपभोक्ता अपनी शिकायत लेकर जाता है तो वहां पदस्थ जेई शिवकुमार सिंह अभद्रतापूर्ण व्यवहार करते हैं। उनके द्वारा शिकायत का निराकरण तो दूर, उल्टे थाने में झूठी रिपोर्ट करने की धमकी दी जाती है। ग्रामीणों ने बताया कि गौरीहार में जब ये पूर्व में पदस्थ थे तब इनके द्वारा अभद्र व्यवहार करने की शिकायतें मिली थी, इसका स्थानांतरण कर दिया गया था। अब जबकि फिर से इनके गौरीहार की कमान आई है तो उनके व्यवहार में बदलाव नहीं आया। इनके द्वारा तमाम सगे संबंधियों को विभागीय लाभ पहुंचाने का काम किया जाता है। वरिष्ठ अधिकारियों से ग्रामीणों ने मांग की है कि इन्हें हटाया जाए। ज्ञापन में ग्रामीणों ने चेतावनी दी है कि अगर तीन दिन के अंदर जेई को नहीं हटाया गया तो वो आंदोलन करेंगे। लोगों का कहना है कि जब से यहां पर जेई पदस्थ हैं तब से लगातार ग्रामीण क्षेत्रों में व्यवस्थाएं ध्वस्त हैं। इस मौके पर अमित वाजपेयी, भूपेंद्र यादव, लकी मिश्रा, रविकरण पाल, श्रीराम कुशवाहा, राहुल द्विवेदी, प्रमोद रिछारिया के साथ सैकड़ों लोग मौजूद थे। गत दिनों लगातार छत्तीस घंटे विद्युत सप्लाई बाधित रहने के बाद गौरीहार में पानी की सप्लाई ठप रही। इस कारण बूंद बूंद पानी के लिए लोगों को यहां वहां भटकना पड़ता है। लोगों ने बताया कि जब से जेई यहां पर पदस्थ हुए हैं तब से चौदह से पंद्रह घंटे बिजली सप्लाई मिल पाती है और गौरीहार क्षेत्र में करीब छत्तीस घंटे बिजली की सप्लाई नहीं दी जाती है, जिसके कारण ग्रामीण काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं।
में जुल्मी तब तक जुल्म करेगा प्रशासन के गलियारों से, चप्पा चप्पा गूंज उठेगा इंकलाब के नारों से। जुल्मी जब तक जुल्म करेगा प्रशासन के गलियारों से, चप्पा चप्पा गूंज उठेगा इंकलाब के नारों से। भारत माता की।
आज हम सभी युवा साथी पूर्व में भी जैसा भी सभी को पता है कि तीन दिन पहले भी धरना प्रदर्शन किया गया था, जहां पे तहसीलदार महोदय ने यहाँ के जे जो मुख्य समस्या है जेई को हटाने वाली, तो आश्वासन दिया था कि हम जेई को हटा देंगे, लेकिन तीन दिन के बाद भी आज तक भी जेई पे कोई कार्रवाई नहीं की गई है और वैसी की वैसी व्यवस्था है। इसलिए आज पूरे युवा क्षेत्र के युवा मन बना के और संकल्पित होकर धरना भूख हड़ताल के लिए बैठे हुए हैं। हमारी सिर्फ एक ही मांग है, जब तक कार्रवाई नहीं होगी तब तक ये भूख हड़ताल अनिश्चितकालीन चलेगी।